नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं C W B Hindi news. Haryana में जमीन की रजिस्ट्री महंगी हुई। प्रदेश के सत्रह जिला उपायुक्तों ने अपने अपने जिलों में नए कलेक्टरेट तय किए। पांच जिलों में एक सप्ताह के भीतर घोषित हो जाएंगे। Haryana में इस बार जमीन के कलेक्टरेट में पांच से लेकर बीस फीसदी तक बढ़ोतरी हो गई है। कुछ जिले ऐसे भी हैं जहां पर बीस फीसदी से भी अधिक दरें बढ़ाई गई हैं। प्रदेश में भूमि के नए कलेक्टरेट लागू होने से जमीन की रजिस्ट्री कराना महंगा पड़ेगा। कलेक्टरेट के हिसाब से ही स्टाम्प ड्यूटी लगती है। पंचकुला, गुरुग्राम, यमुनानगर, रोहतक और झज्जर में कलेक्टरेट अभी तय नहीं किए गए हैं। वहीं अम्बाला, कुरुक्षेत्र, करनाल, कैथल, पानीपत, सोनीपत, जींद, भिवानी, फतेहाबाद, सिरसा, हिसार, रेवाड़ी, महेंद्रगढ़, चरखी दादरी, पलवल, फरीदाबाद व पलवल डी सी द्वारा बढ़ाए गए कलेक्टरेट पर सरकार की मोहर लग चुकी है। Haryana में यदि सामान्य श्रेणी का उम्मीदवार किसी नौकरी के लिए किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की लिखित परीक्षा में सौ प्रतिशत यानी फुल मार्क्स अंक प्राप्त कर लेता है तो भी इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि उम्मीदवार का चयन किया जाएगा। करनाल जिले की एक ऐसी ही एक अभ्यर्थी मोनिका रमन सौ फीसद अंक हासिल पाने के बाद भी राज्य की बिजली वितरण कंपनी में जूनियर सिस्टम इंजीनियर के पद पर नहीं चुनी गई तो उसने पंजाब और Haryana हाईकोर्ट की शरण ली है। मोनिका रमन के वकील राजेंद्र सिंह मलिक की दलील है कि सामाजिक आर्थिक मानदंडों पर आरक्षण प्रदान करने वाली Haryana सरकार की अधिसूचना संवैधानिक प्रावधानों के खिलाफ है, जो योग्य अभ्यर्थी के बजाय अयोग्य को वरीयता देती है। याचिका पर हाईकोर्ट ने Haryana सरकार और दक्षिण Haryana बिजली वितरण निगम को नोटिस जारी कर जवाब तलब किया है। याची ने कोर्ट से अनुरोध किया है कि वह न्याय के हित में एक मेधावी उम्मीदवार होने के नाते उसे जे एस सी के पद पर चयन के आदेश जारी करें। देवीलाल की पुण्यतिथि पर एक जगह आया चौटाला परिवार। जननायक चौधरी देवीलाल की इक्कीसवीं पुण्यतिथि बुधवार को Haryana समेत पूरे देश में बेहद श्रद्धापूर्वक मनाई गई। मुख्य कार्यक्रम नई दिल्ली स्थित स्वर्गीय ताऊ देवीलाल की समाधि संघर्ष स्थल पर आयोजित किया गया, परंतु देवीलाल के परिवार में यहां पर भी फूट साफ दिखाई दी। सबसे पहले ओम प्रकाश चौटाला के बेटे और जननायक जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर अजय सिंह चौटाला व उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला और पार्टी का अन्य वरिष्ठ नेता भी यहाँ पहुंचे और देवीलाल को नमन किया। इसके बाद ये समाधि स्थल के सामने पंडाल में कार्यकर्ताओं के साथ जमीन पर बैठ गए। इनके बाद पूर्व मुख्यमंत्री एवं इनेलो सुप्रीमो ओम प्रकाश चौटाला, प्रधान महासचिव अभय चौटाला, अभय चौटाला के बेटे करण चौटाला और प्रदेश अध्यक्ष नफे सिंह राठी भी पहुंचे और श्रद्धा सुमन अर्पित कर देवीलाल को श्रद्धांजलि दी। ओम प्रकाश और अभय चौटाला वहीं पर एक ही तरफ कुर्सी पर बैठ गए। इस मौके पर अभय चौटाला और अजय चौटाला का परिवार साथ साथ बैठा रहा, परंतु दोनों में कोई बातचीत नहीं हुई। यहाँ तक कि बाप बेटे ओम प्रकाश चौटाला और अजय चौटाला में भी कोई बात नहीं हुई। इस मौके पर इनेलो सुप्रीमो व पूर्व सी एम ओम प्रकाश चौटाला ने कहा कि चौधरी देवीलाल ने देश में बुजुर्गों के लिए सौ रुपये मासिक पेंशन, कर्ज में डूबे किसानों के कर्जे माफ, हरिजन चौपालों का निर्माण तथा अनुसूचित जाति के लिए जच्चा बच्चा भत्ता जैसी कई लोक भलाई योजनाओं को लागू किया, जो आज भी लागू हैं।
Haryana कांग्रेस में गुटबाजी, महंगाई के खिलाफ समर्थकों सहित प्रदर्शन करेगी कुमारी शैलजा, भूपेंद्र हुड्डा नहीं होंगे शामिल। प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष कुमारी शैलजा और उनके समर्थक गुरुवार को राजधानी चंडीगढ़ में महंगाई के खिलाफ प्रदर्शन करेंगे। दूसरी तरफ पूर्व मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा बुधवार को चंडीगढ़ में रहे, लेकिन सात अप्रैल को दिल्ली में कुछ अहम बैठक में व्यस्त रहेंगे। इस तरह से प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कुमारी शैलजा और कांग्रेस मामलों के Haryana प्रभारी विवेक बंसल के दावों के विपरीत कांग्रेस के सियासी दिग्गजों में दूरियां किसी से छिपाई नहीं छिप रही है। अर्थात गुरुवार को होने वाले प्रदर्शन में नेता विपक्ष और पूर्व सी एम भूपेंद्र सिंह हुड्डा व उनके समर्थक हिस्सा नहीं लेंगे। मुख्यमंत्री मनोहर लाल की कुरुक्षेत्र को सौगात, तैंतीस के we sub station सहित कई परियोजनाओं का किया उद्घाटन। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कुरुक्षेत्र जिले को तीन सौ सत्रह करोड़ रुपए की लागत से तैयार होने वाली इक्यानवे योजनाओं की सौगात दी है। इसके अलावा मुख्यमंत्री ने चौदह दशमलव तीन शून्य करोड़ रुपए की लागत से तैयार चार बड़ी परियोजनाओं का उद्घाटन भी किया। मुख्यमंत्री बुधवार को कुरुक्षेत्र जिले के पिहोवा में आयोजित भाजपा स्थापना दिवस रैली में पहुंचे थे। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि कुरुक्षेत्र जिले के पिहोवा, थानेसर, लाडवा और शाहबाद के लिए यहाँ के जनप्रतिनिधियों ने जो भी मांग रखी थी उनमें से लगभग सभी को मंजूर कर लिया है। उन्होंने पिहोवा सरोवर के विकास के लिए साढ़े नौ करोड़ रुपए देने की घोषणा की। मुख्यमंत्री ने कुरुक्षेत्र नगर पालिका और पंचायतों के लिए दो सौ करोड़ रुपए का बजट देने की भी घोषणा की। इसके साथ साथ पशु अस्पताल इस्माइलाबाद, लाडवा में कम्युनिटी सेंटर, पिहोवा में नेता ईश्वर दयाल के नाम पर पार्क, पिहोवा में मोर्चरी और पचास बेड का अस्पताल, लाडवा में प्राइमरी हेल्थ सेंटर की नई बिल्डिंग, जिले में मार्केटिंग बोर्ड की पच्चीस सड़कों के लिए इक्कीस करोड़ रुपए, पिहोवा में नेशनल हाईवे की साइड पर नए सेक्टर का निर्माण, सिंचाई से जुड़ी नौ मांगों को मंजूर, नरवाना ब्रांच पर चौबीस करोड़ रुपए की लागत से नया स्टील ब्रिज, एक सौ पचास वाटर रिचार्जेबल ट्यूबवेल, सरस्वती तीर्थ के लिए साढ़े नौ करोड़ रुपए, कुरुक्षेत्र सर्किट हाउस के लिए बावन करोड़ रुपए, सब डिवीजन लाडवा की बिल्डिंग के लिए पच्चीस करोड़ रुपए, सब डिवीजन पिहोवा में दो करोड़ रुपए की लागत से स्टेडियम बनाए जाने की भी घोषणा शामिल है। गेहूं खरीद का जायजा लेने कृषि मंत्री जे पी दलाल कैथल की नई अनाज मंडी पहुंचे। अधिकारियों से बोले, किसानों को परेशानी नहीं होनी चाहिए। कृषि मंत्री जे पी दलाल ने कहा है कि सरकार किसानों के हितों का विशेष ध्यान रख रही है। विपक्ष के कुछ लोग मंडियों को खत्म करने की बात कहकर किसानों को गुमराह कर रहे हैं, जबकि सच्चाई तो यह है कि मंडियां खत्म नहीं हो रही हैं, बल्कि मंडियों को बढ़ावा दिया जा रहा है। Haryana सरकार गन्नौर में करीब पाँच सौ पचास एकड़ में नई मंडी का निर्माण करने जा रही है। इसके निर्माण कार्य पर करीब आठ हजार करोड़ रुपए खर्च होंगे। यह मंडी एशिया की सबसे बड़ी मंडी होगी। सरकार पिंजौर में सेब की मंडी जबकि गुरुग्राम में फूलों की मंडी बनाने जा रही है। कृषि मंत्री जे पी दलाल बुधवार को नई अनाज मंडी कैथल में गेहूं की खरीद और प्रदेश में नई मंडियां स्थापित करने संबंधित विषय को लेकर जानकारी दे रहे थे। गेहूं में नमी की मात्रा बारह प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए। किसानों से अपील करते हुए उन्होंने कहा कि मंडियों में गेहूं सूखा कर लाएं। छात्रवृत्ति के लिए दो मई तक करें आवेदन। खेल एवं युवा कार्यक्रम विभाग द्वारा अनुसूचित जाति यानी एस सी के छात्र छात्रा खिलाड़ियों तथा कॉलेज व स्कूल के छात्र छात्रा खिलाड़ियों को छात्रवृत्तियां साल दो हज़ार इक्कीस बाईस एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस के दौरान राज्य, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिताओं की खेल उपलब्धियों के अनुसार छात्रवृत्ति प्रदान करने के लिए आगामी दो मई तक आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं। अनुसूचित जाति के खिलाड़ियों के परिवार की वार्षिक आय दो लाख रुपए से कम होनी चाहिए। रोहतक के उपायुक्त कैप्टन मनोज कुमार ने बताया कि स्कॉलरशिप हेतु आवेदन पत्र का नमूना तथा छात्रवृत्ति के लिए पात्रता व अन्य शर्तें विभागीय website W W W dot Haryana sports dot G O V dot in पर उपलब्ध है। खिलाड़ी आवेदन पत्र के साथ खेल प्रमाण पत्र, जन्म प्रमाण पत्र, बैंक पासबुक, रिहायशी प्रमाण पत्र, अनुसूचित जाति प्रमाण पत्र, परिवार पहचान पत्र, ड्रग्स एवं समाज विरोधी व्यवहार में संलिप्त न होने के संबंध में शपथ पत्र तथा समस्त परिवार के आय प्रमाण पत्र केवल एस सी स्कॉलरशिप हेतु की प्रतियां साथ लगाना अनिवार्य है। जिला से संबंधित खिलाड़ी दो मई दो हज़ार बाईस तक अपने आवेदन पत्र स्थानीय सर छोटूराम स्टेडियम में जमा करवा सकते हैं। एक जुलाई से एक सौ बीस माइक्रोन से कम मोटाई वाले प्लास्टिक का प्रयोग नहीं होगा। नूंह के उपायुक्त अजय कुमार ने जिला के नागरिकों से सिंगल यूज प्लास्टिक का प्रयोग नहीं करने का आह्वान किया है और कहा है कि सिंगल यूज प्लास्टिक का हमारे वातावरण पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। इस प्लास्टिक का दुष्प्रभाव कई सौ सालों तक हो सकता है। इस प्लास्टिक का दुष्प्रभाव कई सौ सालों तक हो सकता है। उपायुक्त ने कहा कि पर्यावरण संरक्षण की ओर सबको कदम बढ़ाना होगा, तभी हम वातावरण को स्वच्छ रख पाएंगे। आज प्रदूषण के कारण कई स्थानों पर वातावरण में सांस लेना भी दूभर है और इसमें सिंगल यूज प्लास्टिक के अंधाधुंध प्रयोग का सबसे बड़ा हाथ है। प्लास्टिक न केवल वर्तमान में प्रदूषण का कारण बनता जा रहा है, बल्कि अगले कई सौ सालों तक भी इसका दुष्प्रभाव वातावरण में बना रहता है। इसलिए हम सभी को मिलकर सामूहिक प्रयास करते हुए सिंगल यूज प्लास्टिक के प्रयोग से परहेज करना चाहिए, तभी हम आने वाली पीढ़ी के लिए स्वच्छ वातावरण दे पाएंगे। उन्होंने बताया कि एन जी टी एवं सरकार के निर्देशों के अनुसार आगामी एक जुलाई से प्रदेश में सिंगल यूज प्लास्टिक पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लग जाएगा। संस्कृति मॉडल स्कूलों में शुरू हुई दाखिला प्रक्रिया, बीस तक होंगे रजिस्ट्रेशन। सरकार द्वारा शुरू किए गए मॉडल संस्कृति स्कूलों में मंगलवार को रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया आरंभ हो गई। मॉडल संस्कृति वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालयों में पहले ही दिन अभिभावकों व विद्यार्थियों ने रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया में खासी रुचि दिखाई। सरकारी स्कूलों में ऐसा पहली बार होगा कि जब विद्यार्थियों का एडमिशन मेरिट के आधार पर किया जाएगा, इसलिए विद्यार्थियों के बीच दाखिला लेने की होड़ लगी हुई है। मंगलवार से कक्षा छठी, नौवीं व ग्यारहवीं में रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया आरंभ कर दी गई है। जो नए विद्यार्थी आ रहे हैं उन्हें अपने साथ आधार कार्ड, जिस स्कूल में पढ़ाई कर रहे हैं वहां से S L C, birth certificate, परिवार पहचान पत्र, जाति प्रमाण पत्र, फोटो साथ लाने होंगे ताकि उन्हें बार बार डॉक्यूमेंट की कमी के चलते परेशानी का सामना न करना पड़े। यात्रीगण ध्यान दें, इंटरसिटी एक्सप्रेस ट्रेन का साबरमती तक विस्तार कर दिया गया है। दौलतपुर चौक से चंडीगढ़ व जींद होते हुए जयपुर तक जाने वाली इंटरसिटी एक्सप्रेस ट्रेन का उत्तर पश्चिमी रेलवे ने विस्तार कर अब अहमदाबाद के साबरमती तक कर दिया है। सोमवार को केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग यानी वी सी के जरिए ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस ट्रेन के विस्तार से जहां Haryana व हिमाचल प्रदेश के लोगों को फायदा पहुंचा है, वहीं जयपुर जाने वाले लोग भी इस रेलगाड़ी से अपने गंतव्य तक पहुंच सकेंगे। बता दें कि हिमाचल प्रदेश के दौलतपुर चौक से चंडीगढ़, अंबाला, कुरुक्षेत्र, कैथल, जींद होते हुए जयपुर तक इंटरसिटी एक्सप्रेस ट्रेन नंबर उन्नीस हजार सात सौ सत्रह और उन्नीस हजार आठ सौ अठारह चल रही है। जयपुर से आगे अहमदाबाद के साबरमती तक ट्रेन नंबर जीरो नौ सौ ग्यारह और जीरो नौ सौ बारह नंबर से साबरमती अजमेर सुपरफास्ट एक्सप्रेस चल रही है। उत्तर पश्चिमी रेलवे ने जयपुर दौलतपुर चौक एक्सप्रेस ट्रेन और साबरमती अजमेर सुपरफास्ट ट्रेन को मर्ज किया है। हिमाचल प्रदेश के दौलतपुर चौक से राजस्थान के जयपुर तक जाने वाली इंटरसिटी एक्सप्रेस का गुजरात के साबरमती तक विस्तार होने के बाद ट्रेन का एक नया नंबर मिल गया है। अब तक यह ट्रेन उन्नीस हजार सात सौ सत्रह और उन्नीस हजार सात सौ अठारह नंबरों से चल रही थी, लेकिन अब उन्नीस हजार चार सौ ग्यारह और उन्नीस हजार चार सौ बारह नंबर से चलेगी। इसके अलावा इस ट्रेन के विस्तार के बाद जींद से कुरुक्षेत्र चंडीगढ़ ट्रैक पर कई ट्रेनों की समय सारणी में भी बदलाव किया जाएगा। विकास एवं पंचायत विभाग ने ग्राम पंचायतों के प्रशासकों की पावर घटाई, अब मनमर्जी से नहीं करवा सकेंगे कोई भी कार्य। प्रदेश में ग्राम पंचायतों के कार्यकाल के पूरा होने के बाद बी डी पी ओ को प्रशासक शक्तियां देकर ग्रामीण विकास योजनाओं के क्रियान्वयन में लगातार बढ़ रहे घोटालों से तंग आकर विकास एवं पंचायत विभाग ने अब भ्रष्टाचार के जीरो टॉलरेंस नियमावली अपनाते हुए दो लाख रुपए से अधिक बजट की योजनाओं को अब ई टेंडर से पूरा करवाने का फैसला लिया है। विभाग ने नए फैसले से विभाग में हड़कंप मच गया है और भविष्य में कोई भी योजना प्रशासक या फिर बी डी पी ओ अपनी मनमर्जी के मुताबिक पूरी नहीं करवा पाएंगे। फिर बढ़ी पेट्रोल डीजल की कीमतें। Haryana में पेट्रोल एक सौ पाँच रुपये सत्तानवे पैसे तो डीजल सत्तानवे रुपये उन्नीस पैसे प्रति लीटर हुआ। तेल कंपनियों ने Haryana में पेट्रोल डीजल के नए रेट जारी कर दिए हैं। Haryana में फिर पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ गए हैं। प्रदेश में पेट्रोल एक सौ पाँच रुपये सत्तानवे पैसे प्रति लीटर हो चुका है, तो वहीं डीजल के दाम भी चौसठ पैसे की बढ़त हुई है, जिसके बाद डीजल अब सत्तानवे रुपये उन्नीस पैसे प्रति लीटर पर पहुंच गया है। गौर रहे कि Haryana में सबसे महंगा पेट्रोल सिरसा जिले में बिक रहा है। सिरसा में पेट्रोल एक सौ सात रुपये चौबीस पैसे प्रति लीटर बिक रहा है। अशोक तंवर की आपके साथ नई पारी, कहा Haryana में चलेगा झाड़ू। कभी कांग्रेस तो कभी टी एम सी के कामों का बखान करने वाले अशोक तंवर ने अब आपके साथ नई पारी की शुरुआत कर दी है। इसी बीच जब अशोक तंवर अपने कार्यकर्ताओं के साथ कुरुक्षेत्र पहुंचे तो लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी और उनका भव्य स्वागत किया गया। इस मौके पर डॉक्टर अशोक तंवर ने कहा कि अब समय आ गया है कि देश को बचाने के लिए सभी आम आदमी घरों से निकले। उन्होंने कहा कि मेरी प्राथमिकता देश बचाने की है और इसी दिशा में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल लगे हुए हैं। तंवर ने कहा कि उन्होंने दशकों तक राजनीति में कुंडली मारे बैठे हुए उन घरानों को राजनीति से बाहर कर दिया और अब Haryana की बारी है, Haryana में भी झाड़ चलेगा। उन्होंने कहा कि आम आदमी पार्टी में एक अच्छी बात है, यहाँ साफ सुथरी छवि के नेता ही शामिल किए जा रहे हैं और इसके साथ साथ पार्टी में टांग खिंचाई नहीं है। अशोक तंवर ने कहा कि वह आम आदमी से भी नीचे थे, अब वह आम आदमी हो गए हैं।
भगवंत मान सरकार की ओर से Haryana पंजाब की संयुक्त राजधानी चंडीगढ़ पंजाब को सौंपने पर प्रस्ताव पर Haryana सरकार के तेवर तल्ख होते जा रहे हैं। कुरुक्षेत्र के पिहोवा में भाजपा के स्थापना दिवस पर आयोजित रैली में Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने पंजाब सरकार पर तंज कसते हुए कहा कि पंजाब पहले हमारा बड़ा भाई था, अब गरीब चचेरा बन गया है। उन्होंने कहा कि Haryana किसी भी कीमत पर चंडीगढ़ को पंजाब के हवाले नहीं करेगा। चंडीगढ़ पर उनका भी उतना ही अधिकार है जितना कि पंजाब का। सी एम ने दावा करते हुए कहा कि Haryana सरकार के पास आज एक दशमलव सात सात लाख हजार करोड़ रुपए के बजट है, जो कि पंजाब सरकार से कहीं ज्यादा है। मुख्यमंत्री बुधवार को भाजपा के बयालीसवें स्थापना दिवस पर पिहोवा अनाज मंडी में आयोजित जनसभा को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने कहा कि चंडीगढ़ Haryana की राजधानी थी, है और रहेगी। हम सतलुज यमुना लिंक नहर यानी एस वाई एल का पानी भी लेकर रहेंगे। इंडियन एयरफोर्स में निकली भर्ती, दसवीं बारहवीं पास कैंडिडेट सत्ताईस अप्रैल तक कर सकते हैं आवेदन, तिरसठ हजार दो सौ रुपए तक मिलेगी सैलरी। भारतीय सेना में सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है। इंडियन एयरफोर्स ने multitasking staff, housekeeping staff, cook, carpenter और हिंदी टाइपिस्ट के पदों पर भर्ती निकाली है। इसके लिए दसवीं और बारहवीं पास कैंडिडेट इंडियन एयरफोर्स की official website W W W dot Indian air force dot N I C dot I N पर जाकर सत्ताईस अप्रैल दो हजार बाईस तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। कैंडिडेट का सिलेक्शन रिटन टेस्ट, फिजिकल और मेडिकल टेस्ट के आधार पर किया जाएगा। एयरफोर्स में होने वाली इस भर्ती के बाद कैंडिडेट को एयरफोर्स स्टेशनों के साथ ही हॉस्पिटल में पोस्टिंग दी जाएगी। एयरफोर्स में निकली भर्ती में सिलेक्ट होने पर उम्मीदवार को हर महीने उन्नीस हजार नौ सौ रुपए से लेकर तिरसठ हजार दो सौ रुपए तक सैलरी दी जाएगी। आज खबरों में बस इतना ही। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए C W B Hindi news. नमस्कार।